Good morning all of you और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दिनभर की रोटी डेली डिवोशन में, परमेश्वर की प्रेजेंस में, प्रभु यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। और हम इस फरवरी के मंथ में सीख रहे हैं उन बातों को कि किस प्रकार हम शैतान को कोई भी मौका अपने जीवन में, परिवारों में ना दें। हालेलुया। और आज 11 फरवरी है मेरे प्रियो, और आज के लिए हम वचन को पढ़ेंगे भजन संहिता 35 और उसके तेरह पद को हम पढ़ेंगे। भजन संहिता 35 और उसका तेरह पद, जहाँ इस प्रकार से लिखा है कि जब वे रोगी थे तब मैं टाट पहने रहा और उपवास कर करके दुख उठाता रहा और मेरी प्रार्थना का फल मेरी गोद में लौट आया। हालेलुया। उपवास करके, उपवास यानी फास्टिंग, जैसे हम हर शुक्रवार को फ्राइडे फास्टिंग फेलोशिप के लिए जुड़ते हैं, तो फास्टिंग, उपवास, ये एक बहुत बड़ा हथियार है एक विश्वासी के लिए, मेरे और आपके लिए मेरे प्रियो, क्योंकि फास्टिंग वो चीज है मेरे प्रियो कि जिसमें हम परमेश्वर के साथ अधिक से अधिक समय बिताते हैं। उपवास का मतलब ही होता है कि बाकी सब बातों से अलग होकर और हम परमेश्वर के साथ अधिक से अधिक अपने समय को बिता रहे हैं। हम परमेश्वर के चरणों में, परमेश्वर की उपस्थिति में वचन को मनन कर रहे हैं और प्रार्थना में है। हालेलुया। परमेश्वर के साथ व्यक्तिगत संबंध में है। वो ही उपवास होता है मेरे प्रियो। ऐसा नहीं कि आप, अ, जिस दिन उपवास रखते हैं उस दिन भी आप एक घंटा ही प्रार्थना कर रहे हैं, जिस दिन उपवास नहीं रखते उस दिन भी आप एक ही घंटा प्रार्थना कर रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। उपवास जिस दिन आप रख रहे हैं, इसका मतलब अगर नॉर्मली आप एक घंटा प्रार्थना करते हैं तो उपवास वाले दिन कम से कम आप तीन घंटे प्रार्थना कर रहे हैं। नॉर्मली अगर आप एक घंटा बाइबल पढ़ते हैं तो उपवास वाले दिन आप तीन घंटे बाइबल पढ़ रहे हैं। नॉर्मली अगर आप रोज दो घंटे परमेश्वर की उपस्थिति में रहते हैं तो अब आपको कम से कम छह घंटे परमेश्वर की उपस्थिति में बैठना है अकेले। हालेलुया। व्यक्तिगत संबंध परमेश्वर के साथ बनाना है। यही उपवास का मतलब है। यानी कि उपवास आपने रखा है और रोज की तरह जो आप काम करते हैं वो कर रहे हैं, तो ये उपवास नहीं है। उपवास का मतलब होता है अधिक से अधिक सब, अ, समय परमेश्वर के साथ बिताना। और जब हम परमेश्वर की प्रेजेंस में होते हैं, ज्यादा बाइबल को पढ़ते हैं, ज्यादा प्रार्थना करते हैं, हम परमेश्वर के साथ ज्यादा समय बिता रहे हैं, जिस समय ज्यादा संगति में हम लोग समय बिता रहे हैं, अ, फास्टिंग फेलोशिप में समय बिता रहे हैं, तो उस दौरान क्या होता है, उस दौरान परमेश्वर की पावर, उसकी सामर्थ हमारे अंदर बहती है। हालेलुया। और शैतान को कोई भी काम हमारे जीवन में करने का मौका नहीं मिलता है। साथ ही साथ उपवास से हमारी आत्मिक उन्नति होती है, हमारी आत्मिक भूख, आत्मिक प्यास बढ़ती है। हम परमेश्वर को अपने जीवन में पहला स्थान देते हैं और यदि हम ऐसा करते हैं तो शैतान को कोई भी अवसर हमारे जीवन में नहीं मिलता काम करने का। हालेलुया। हमारा पूरा जीवन परमेश्वर की सामर्थ्य से भर जाता है। हालेलुया, हालेलुया। अगर एक गिलास पूरा भरा हुआ है तो उसमें अब किसी और चीज के लिए कोई भी जरूरत नहीं है। हालेलुया। तो इस प्रकार उपवास के साथ परमेश्वर के हम निकट आते हैं। परमेश्वर आप सबको इस डेली डिवोशन के द्वारा बहुत आयत के साथ आशीष दे। हफ्ते में कम से कम एक दिन जरूर हमें उपवास करना चाहिए। परमेश्वर के नजदीक हमें आना चाहिए और उसको जानना चाहिए। हालेलुया। तो आज के इस डेली डिवोशन में यही प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि उपवास वाला दिन बाकी दूसरे दिनों से किस प्रकार अलग होता है। एक आत्मिक जीवन में, एक विश्वासी जीवन में एक उपवास वाला दिन बाकी दूसरे दिनों से किस प्रकार अलग होता है। जरूर कमेंट कर कर आप इस वीडियो के नीचे यूट्यूब पर अपने आंसर को दें। परमेश्वर आप सबको बल, शक्ति, बुद्धि, सामर्थ्य दे और हम सब उपवास के साथ परमेश्वर के और नजदीक आ पाएं। आमीन।